प्राचिन ग्यान सच्चा ग्यान में प्राचिन ग्यान सच्चा ग्यान में प्राचिन ग्यान सच्चा ग्यान में कुत्ता कहता है प्रभू मैं मानता हूँ कि मनुष्योंने सबसे उत्तम योनी है लेकिन जब से मैंने मनुष्यों के कुकर्म देखे हैं तब से इच्छा ही नहीं होती कि मैं मनुष्य बनू तब धर्मराज कहते हैं हे स्वान तुमने क्या देख लिया मनुष्यों में जो उनसे इतनी नफरत करने लगे हो तब कुत्ता कहता है प्रभु यदि आप सुनोगे तो आप भी नफरत करने लग जाओगे पृत्वी तल पर अब मनुष्य, मनुष्य रही ही नहीं गया है वो अपनी सारी मर्यादाओं को सारे कर्तव्यों को भूल गया है वो भूल गया है कि मैं मनुष्य हूँ जिसे वेद में सर्वश्रेष्ठ दरजा मिला है और तो और वो अपना भोजन तक भूल गया है अपना पहनावा भूल गया वो ये भी भूल गया कि मैं स्त्री हूँ या पुरुष हूँ वो अपने माता पिता को भूल गया जाने क्या-क्या भूल गया सुनता हूँ और देखता हूँ तो ऐसा लगता है जैसे प्रित्वी पर सबसे निंदित और घ्रिनित योनी यही है थोड़े बहुत लोग ठीक हैं तो उनकी लोग चलने नहीं देते उन्हें धूर्त और पाखंडी समझा जाता है मुझे तो नफरत सी हो गई है हे प्रभू आप मुझे कुछ भी करके आप मुझे कुछ भी बना कर धर्ती पर भेज दो भले ही मुझे फिर से कुट्ता ही बना दो लेकिन मनुष्य मत बनाना क्योंकि मैंने मनुष्य को कुछ ऐसे घिनोने काम करते हुए देखा है जिन्हें देखकर मुझे लज्जा आती है और घिना से मेरा सर भटा जाता है तब धर्मराज पूछते हैं यदि ये सत्य है तो हम भी जानना चाहते हैं कि तुमने मनुष्य को ऐसे कौन से काम करते देख लिया है जो बहुत ही गंदे है जिसकी वजह से तुम्हें मनुष्य योनी से इतनी नफरत है तब कुट्ता कहता है हे प्रभू यदि आप जानना चाहते हैं तो सुनिये मैं अपनी आँखों देखी घटनाएं तुम्हें सुनाता हूँ पहली घटना ये है कि मनुष्य की नियत खराब बहुत जल्दी हो जाती है वो कभी अपने धर्म पर स्थिर नहीं रह पाता कभी कोई अच्छी वस्तु दिखाई दी कभी कोई सुन्दर स्त्री दिख गई कभी कही कुछ धन माया दिख गई तो फौरन उसकी नियत खराब हो जाती है इस संबंध में मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ किसी नगर में एक सेठ के घर एक बहुत सुन्दर कण्या उत्पन्न हुई कण्या बढ़ी ही रूपवती थी धीरे धीरे जब वो बढ़ी होने लगी तो उसका रूप और यौवन में और भी निखार आने लगा धीरे धीरे कण्या युवा अवस्था को प्राप्त हुई तब एक दिन सेठ के मन में विचार आता है कि मैं अपनी बेटी का विवाह करूँ और विवाह किसी राजा महराजा से करना चाहिए श्मित्रों ऐसा विचार करके सेठ नगर से बाहर एक बाबा रहते थे सेठ उस बाबा के पास जाता है और वो अपने मन की इच्छा उन बाबा से कहता है कि बाबा हम अपनी रूपवती कन्या का विवाह किसी राजकुमार के साथ करना चाहते हैं जरा अपने तपोबल से देख कर बताओ कि हमारी बेटी का विवाह किस के साथ होगा तब वो बाबा कहता है देखे सेट जी, हम आपकी बेटी का भाग्य उसे देखकर ही बता पाएंगे या तो आप अपनी कन्या को यहां बुला लाए या फिर हम आपके घर चलते हैं असेट कहता है, हाँ बाबा, आप हमारे घर पधार ये आपके चरण हमारे घर में पढ़ जाएंगे, तो घर भी पवित्र हो जाएगा और हमारी बेटी का भाग्य देखकर जरूर बताएं दोस्तों, अगले दिन सुबह सुबह वो बाबा उस सेट के घर जाते हैं गए थे कन्या को देखकर उसका भाग्य बताने, पर कन्या इतनी सुन्दर थी कि मौनी बाबा ही उस पर आशक्त हो गया मौनी बाबा का मन सेट की कन्या पर चाला एमान हो गया सोचने लगा, ऐसी कन्या यदि मुझे मिल जाए तो मेरे भाग्य खुल जाए अब कोई ऐसा जतन करूँ जिससे यह लड़की मुझे मिल जाए यही सोच करके वो मौनी बाबा एकदम से रोने लगता है मौनी बाबा को रोता हुआ देखकर सेट में पूछा बाबा, आप तो कभी बोलते भी नहीं थे आपके रोने का कारण है तब वो बाबा सेट को एकांत में ले जाकर समझाता है कि तुम्हारी कन्या की मस्तक रेखाओं को देखकर हमें रोना आ रहा है क्योंकि इन रेखाओं का ये फल है कि ये कन्या तुम्हारे कुल का नाश कर देगी और जिस घर में जाएगी उस घर को भी ले डूबेगी मौनी बाबा की बात सुनकर सेट घबरा जाता है पूछने लगा बाबा क्या इसका कोई उपाए नहीं है जिससे की हमारा कुल नश्ट होने से बच जाए तब मौनी बाबा कहता है इसका एक ही उपाए है तुम अपनी कन्या को एक संदूक में बंद करके उस पर एक दिया जला कर रख दो और संध्या के समय उसे नदी में बहा दो तब तो तुम बच जाओगे वरना थोड़े ही दिनों में तुम्हारा घर चंपत हो जाएगा मित्रों ऐसी बात बता कर मौनी बाबा तो अपने ठिकाने की और चला जाता है उधर उस सेठ ने मौनी बाबा ने जैसा बताया था वैसा ही किया अपनी कन्या को एक बढ़े से संदूक में बंद कर दिया और उसके उपर एक दिया जला कर रख दिया जैसे ही शाम का समय होता है वो उसे नदी में प्रवाहित कर देता है वो संदूक बहता हुआ नदी में चला जा रहा था मित्रों आपको बता दे कि मौनी बाबा ने ऐसा क्यों करवाया उसने सोचा कि जैसे ही सेथ अपनी कन्या को संदूक में बंद करके नदी में बहाएगा वैसे ही कुछ दूर आगे जाकर मैं उस संदूक को निकाल लूँगा और उस लड़की को मैं अपनी स्त्री बना लूँगा यही सोच कर मौनी बाबा ने अपने चार चेले नदी के किनारे बैठा दी और कहा कि आज की रात इस नदी में बहता हुआ एक संदूक आएगा तुम चुप चाप उस संदूक को निकाल कर मेरे पास ले आना चेलाओ ने कहा ठीक है गुरू जी अब तो साधू के चेले जाकर नदी के किनारे बैठ गए उधर क्या होता है वो संदूक जैसे ही नदी में छोड़ा जाता है कुछ दूर आगे तक पहुँच जाता है कुछ दूर आगे नदी के किनारे एक राजा का राजकुमार खड़ा था राजकुमार शिकार खेलने आया था राजकुमार नदी किनारे खड़ा था अचानक उसकी नजर संदूक पर पहुँच जाती है राजकुमार ने जटपट अपने सिपाहियों से उस संदूक को बाहर निकलवाया राजकुमार ने संदूक खोल कर देखा तो उसमें एक बहुत सुन्दर अपसरा सी राजकुमारी बैठी थी राजकुमार उसे देखते ही उस पर लट्टू हो गया राजकुमार ने उसे अपनी पत्नी बना लिया और उस संदूक को और उस संदूक में जंगली सुर पकड़ कर बंद कर दिया और उसके उपर दीपक जला कर रख दिया, फिर उस संदूक को फिर से नदी में प्रवाहिद कर दिया, संदूक बहता हुआ आगे के लिए चला गया, अब आगे तो महात्मा जी के चेले नदी किनारे घात लगाए बैठे ही थे, कि जैसे ही संदूक आएगा हम निकाल लेंगे उन्होंने जट पट संदूक निकाला और अपने गुरू के पास ले आए, गुरू को पता ही था कि संदूक में सेठ की सुंदर कन्या बंद है, इसलिए उसने संदूक को कमरे के अंदर रखवा दिया, और चेलाओं से कहकर बाहर से कुंडी लगवा दी, और कहा, सुनो, इस इस कमरे से चाहे कितना ही शोर आए, चाहे मैं दर्वाजा खोलने के लिए कहूं, चाहे कोई और, लेकिन तुम बाहर से कुंडी मत खोलना, चेलाओं ने कहा, जो आग्या गुरू देव, इस प्रकार वो मौनी बाबा संदूक के साथ कमरे में बंद हो जाता है, और जैसे ही उसने संदूक खोल कर सेट की कन्या को देखना चाहा, तो मित्रों, उस संदूक से एक खूंखार जंगली सूर निकलता है, और उस मौनी बाबा को अपनी सूंड से मारना शुरू करता है, बाबा जी बहुत चिलावे की दर्वाजा खोल दो, मगर किसी भी चेले ने दर्वा मौनी बाबा को अपने कुकर्म की सजा मिल चुकी थी, असेट ने कितना भरोसा करके उस बाबा से पूछा था, लेकिन उसने सेट के साथ कितना बुरा किया, इसलिए मेरी इच्छाएं मानव शरीर पाने की बिलकुल नहीं है, धरम राज कहते हैं, हे स्वान, वास्तव में ये तुम्हारी कहानी बिलकुल सच थी, किसी पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता, पता नहीं कब किसकी नियत खराब हो जाएगी, इसलिए तो कहते हैं कि मनुष्य को छोड़कर बाकी समस्थ प्राणी प्राकृतिक नियमों का पालन कर रहे हैं, केवल मनुष्य ही बदलता ज प्रभु अब मैं तुम्हें दूसरी घटना सुनाता हूँ, ध्यान दे कर सुनो, एक बार एक पंडित जी काशी में विद्या अध्यान करने के लिए गये थे, उन्होंने बारह वर्ष तक पढ़ाई की, जब उन्होंने सब कुछ पढ़ लिया तो पढ़ने के बाद वे वा कर आ गया हूँ, अब मुझे सब कुछ याद है, आप मुझसे कोई सा भी प्रश्न पूछ सकते हो, मैं उसका भली भांत ठीक ठीक उत्तर दूँगा, पंडित जी के पिता जी कहने लगे, ठीक है बेटा, जब तुम सब कुछ पढ़ कर आये हो, तो तुम मेरे एक छोटे से पंडित जी कहने लगे, ठीक है, पिता जी पूछिए, पिता ने पूछा कि मुझे सिर्फ इतना बता दो कि पाप के बाप का क्या नाम होता है, फिर पंडित जी ने सोचा कि पाप का बाप, ये तो मैंने कभी पढ़ा ही नहीं है, जो किताबे मैंने पढ़ी, उसमें ये वि पता है, अपने पिता की बात को सुनकर पंडित जी कहने लगे, पिता जी तुम चिंता ना करो, आखिर मैं एक ब्राह्मन का बेटा हूँ, मैं पाप के बाप का नाम ढूंड कर ही वापस लोटूँगा, चाहे बारह वर्ष मुझे फिर से क्यों न बीच जाए, मित्रों, पि पंडित जी उस घर में जाते हैं, और वहां जाकर कहते हैं, मुझे बहुत जोर की प्यास लगी है, अगर घर के अंदर कोई हो, तो मुझे पानी पीला दो, हम मित्रों, घर के अंदर से एक स्त्री निकलती है और पंडित जी को पानी पिलाती है, पंडित जी पानी पीते हैं और पानी पीने के बाद पंडित जी उस औरत से पूछते हैं ये किसका घर है वुस्त्री कहती है पंडित जी आपको ये बाद पानी पीने से पहले ही पूछनी थी कि ये किसका घर है अब आपने पानी तो पी लिया अब आप पूछ रहे हैं ये किसका घर है तो सुन लो ये घ पंडित जी मन ही मन सोचते हैं पाप का बाप तो मिला नहीं एक पाप और हो गया तभी वो वैश्या कहती है पंडित जी आप आगे कहा जा रहे हो पंडित जी ने वैश्या को सारी बात बताई और कहा कि मैं पाप के बाप का नाम ढूंडने जा रहा हूं मुझे काशी में मिले मगर ये जरूरी भी नहीं कि पंडित जी जब काशी में पहुंच जाए तो उन्हें पाप के बाप का नाम वहां मालूम पढ़ जाए। पंडित जी मैं आपको पाप के बाप का नाम बताऊंगी। वैश्या पंडित जी से कहती है। तू एक दूशित स्त्री है, मैं तेरे यहां भोजन कदापी नहीं करूँगा। पानी पी लिया, उसका भी प्राश्चित कर रहा हूँ पंडित जी की बात को सुनकर वैश्या कहने लगी। कोई बात नहीं पंडित जी, मैं आपको दाल, आटा, घी, शकर सब दे देती हूँ, आप स्वयम बनाकर भोजन कर लो। पंडित जी कहने लगे, तू तो एक वैश्या है, मुझे तेरे घर का तो सीधा भी नहीं लेना चाहिए। पंडित जी की बात सुनकर वैश्या कहने लगी। पंडित जी अगर आप मेरे हाथों से सीधा ले लेंगे, तो मैं आपको पांच सोने की मोहरे भी दे दूँगी साथ में। मोहरों का नाम सुनकर पंडित जी सोचने लगे, कि पाप के बाप का नाम तो पता नहीं कहा ये मोहरे भी हाथ से चली जाएगी यदि ये मुझे सीधा देती है तो कोई बात नहीं यहाँ पर मुझे कौन देख रहा है मैं इस सीधा ले ले रहा हूँ और वैसे भी अपने हाथों से भोजन बनाऊंगा और फिर खालूंगा आगे कुत्ता कहता है हे प्रभु पंडित जी को इतनी देर से तो आटा लेने में तकलीफ हो रही थी मगर पांच सोने की मोहरों के लोब में आकर पंडित जी की सारी परेशानी खत्म हो गई और उन्होंने वैश्या के हाथ से वो सीधा ले लिया वहीं पंडित जी दाल, आटा, घी, शक्कर लेने के बाद भी अपने हाथों से भोजन बनाने लगे फिर कुत्ता कहता है हे प्रभु जिस समय पंडित जी भोजन बना रहे थे तो वैश्या पुन आती है और पंडित जी से कहती है पंडित जी आपने मेरे घर का पानी पिया है, मेरे हाथों से आटा भी लिया है, तो अब मैं आपके लिए क्या भोजन बना सकती हूँ पंडित जी कहने लगे, ओ वैश्या ज्यादा मत बोल, तेरे घर का सीधा सामान ले लिया, यही बहुत है, तू एक वैश्या है तेरे हाथ का बना भोजन मैं कभी नहीं कर सकता, फिर वैश्या कहने लगी, पंडित जी चिंता मत करो, यदि आप मेरे हाथ का भोजन खा लोगे, तो मैं आपको उसके बदले में पांच सोने की महरे और दे दूँगी पंडित जी सोचने लगे, यदि मुझे खाना खाने के बदले में पांच सोने की महरे मिल जाएगी, तो मेरे पास दस सोने की महरे हो जाएगे पंडित जी कहने लगे, कोई बात नहीं है, मैं खाना खा लेता हूँ, यहाँ पर मुझे कौन देख रहा है फिर पंडित जी वैश्या से कहते हैं मैं तुम्हारे हाथ का खाना खा लेता हूँ लेकिन तुम स्नान करने के बाद ही भोजन बनाना तो वैश्या कहने लगी ठीक है पंडित जी, मैं स्नान करने के बाद ही भोजन बनाऊंगी पांच सोने की मोहरे देने के बाद वैश्या ने पंडित जी के लिए भोजन बनाया और पंडित जी ने कहा बस अब तुम चली जाओ मैं अपने आप भोजन कर लूँगा तभी वैश्या कहने लगी पंडित जी मैंने आपके लिए भोजन बनाया है तो आप सिर्फ पांच निवाले मेरे हाथ से खा भी लो तो क्या हो जाएगा अब तो पंडित जी कहते हैं हे दूशित स्त्री अंगुली पकड़ के अब तू हाथ पकड़ना चाहती है मैं तेरे हाथों से कभी भोजन नहीं कर सकता तू एक वैश्या है तभी वैश्या कहने लगी पंडित जी यदि आप पांचने वाले मेरे हाथों से खा लेंगे तो मैं आपको पांच सोने की मोहरे और दे दूँगी पंडित जी सोचने लगे अगर ये मुझे पांच सोने की मोहरे और दे देगी तो मेरे पास पंदरह सोने की मोहरे हो जाएंगी फिर पंडित जी वैश्या से कहने लगे ठीक है यदि तुम अपने हाथों से मुझे भोजन कराना चाहती हो तो अपने हाथों से मुझे भोजन खिला सकती हो पंडित जी की बात सुनकर वैश्या ने पंडित जी को भोजन की थाली परोसी सामने पंडित जी बैठ गए इधर दूसरी तरफ वैश्या बैठ गई बीच में भोजन की थाली है वैश्या ने निवाला लिया और अपने हाथ से पंडित जी के मुह की ओर बनाया पंडित जी ने भी वैश्या के हाथ से निवाला लेने के लिए अपना मुह खोल दिया जैसे ही पंडित जी ने मुह खोला, वैसे ही वैश्या ने पंडित जी के गाल पर एक जोरदार तमाचा जड़ दिया पंडित जी आग बबूला हो गए कहने लगे, तेरी ये मजाल तु वैश्या होकर के मुझ पर हाथ चलाती है थपड मारती है, तुने बहुत बढ़ा अपराद किया है वैश्या ने कहा, पंडित जी मैंने कोई अपराद नहीं किया है मैंने तो आपको शिक्षा दी है, आप जिसकी तलाश में आये थे, उसका उत्तर बताया है अपराद तो आपने किया है आप मेरे घर का पानी पीते हैं आप मेरे घर का सामान लेते हैं आप मेरे घर से बनाया भोजन करते हैं आप मेरे हाथों से भोजन करते हैं जब आप वैश्या के यहाँ पर कोई काम नहीं कर सकते तो फिर ये सब आपने क्यों किया पंडित जी कहने लगे तेरे भाव और प्रेम के कारण तो वैश्या कहने लगी प्रेम के कारण नहीं यूं कहिए कि लोब के कारण आपको पंद्रह सोने की मोहरे दिखाई दे रही थी इसलिए आप मेरे घर का खाना खाने को तयार हो गए मेरे हाथ से भी खाने को तयार हो गए यही तो पाप का बाप है लोब लोब दिखता गया और आप वो सब करते गए जिसे करना आप पाप समझते थे वैश्या की बात को सुनकर पंडित जी की आँखे खुल गई और पंडित जी पाप का बाप लोब होता है और मनुष्य को कभी लोब नहीं करना चाहिए लोब में आकर मनुष्य वो सब करता है जो निशेद है, शास्त्र विरुद्ध है धर्म विरुद्ध है इसलिए वो पाप है और लोब उसका जन्म दाता लोभ में आकर मनुष्य वो सब करता है जो निशेध है शास्त्र विरुद्ध है, धर्म विरुद्ध है इसलिए वो पाप है और लोभ उसका जन्म दाता आगे कुट्था कहता है हे प्रभू, इसलिए मुझे मनुष्य जाती से घ्र ना है क्योंकि मनुष्य लोभ में आकर कितना भी बढ़ा नीच से नीच काम कर सकता है मैं आपको आगे बताता हूँ कि मनुष्य भरोसे के काबिल भी नहीं होता है वो अपने स्वार्थ के लिए अपने का ही खुन कर देता है धर्मराज पूछते हैं वो कैसे तो कुत्ता कहता है, हे प्रभू, मैं आपको एक कहानी और सुनाता हूँ एक बार की बात है, एक शहर में एक बहुत ही धनवान व्यापारी रहता था उसके पास मेरे जैसा एक वफादार पालतू कुत्ता था अचानक वो धनी व्यापारी बहुत ही गरीब हो गया और उसे अपने कुट्टे को छोड़ना पड़ गया उसने अपने एक साथी व्यापारी से अपने कुट्टे को गिर्वी रखकर पांच हजार का कर्जा ले लिया और उसने एक नया काम शुरू किया उसने अपने व्यापारी से कहा कि जब तक मैं आपके पांच हजार रुपए करजे के ना चुका दूँ तब तक मेरा वफादार कुत्ता आपके पास गिर्भी रहेगा और जिस दिन मैं आपके पांच हजार रुपए चुका दूंगा, मैं अपने कुट्टे को ले जाओंगा। ऐसा कहकर वो व्यापारी वहां से चला जाता है। कुछ समय के बाद उस व्यापारी की दुकान में चोरी हो जाती है और चोर उसका सारा सामान चुरा कर ले गए। मुश्किल से थोड़ा सा सामान ही दुकान में बचा था। वफादार कुट्टे को पता चला कि चोर चोरी कर रहे हैं तो वो कुट्टा चोरों का पीछा करता हुआ उनके पीछे चला गया। और उसने वो जगह देख ली जहां चोरों ने धन चुपाया था। वो जगह देखने के बाद में वो वफादार कुट्टा दुकान पर वापस आ जाता है। सुभह जब व्यापारी सो कर उठा और अपनी दुकान खाली देखी तो वो एकदम से रो पड़ा। साथ में उसके घर वाले भी रोने लगे। मुहला पढ़ोस के लोग भी इकठे हो गए। व्यापारी तो बिल्कुल पागल सा हो गया था क्योंकि उसकी दुकान का सारा सामान चोरी हो चुका था। लेकिन उधर वो कुत्ता बार बार मालिक की कमीज और पैजामा खींचता हुआ घर के दर्वाजे की तरफ भाग रहा था। जैसे कि वो उसको घर से बाहर ले जाना चाहता हो। आखिर उसके एक दोस्त ने उसको सलाह दी की लगता है ये कुत्ता चुराई हुई चीज के बारे में कुछ जानता है इसलिए आपको बार बार पकड़ कर खींच रहा है। हमें कुत्ते के पीछे चलना चाहिए। ऐसा सोचकर व्यापारी उस कुत्ते के पीछे-पीछे चला जाता है। धर आकर उसने कुट्टे के कान में कुछ लिख करके एक कागज लपेट दिया और उसको उसके पुराने मालिक के पास भेज दिया। उसने उस कागज में लिखा था कि उसका कुट्टा बहुत वफादार है और कुट्टे की वफादारी की वजह से जो पांच हजार का करजा तुमने लिया था मैं उसको माफ करता हूँ क्योंकि तुम्हारे कुट्टे की वफादारी की वजह से मेरी दुकान का सामान चोरी हुआ वापस मिल गया है। इसलिए मैं आज तुम्हारे कुट्टे को अपने यहां से आजाद करता हूँ और इनाम के तौर पर पांच हजार रुपे और भेजता हूँ। कुट्टा भी बहुत खुश हुआ कि आज मैं अपने मालिक से मिलूंगा। जब मालिक मेरी वफादारी की चर्चा सुनेंगे तो एकदम से खुशी से नाच उठेंगे। व्यापारी ने जब अपने कुट्टे को वापस आते हुए देखा तो उसने सोचा लगता है मेरा दोस अपना पैसा वापस मांग रहा है इसलिए उसने मेरे कुट्टे को मेरे पास भेजा है मेरे पास अभी भी पैसे नहीं है मैं इसे कहां से दूँगा अभी तो मैं अपने नुकसान की भरपाई भी नहीं कर पाया हूँ इसलिए मैं ऐसा करता हूँ कि मेरे घर का पता केवल इ मर जाता है कुट्टे के मर जाने के बाद कुट्टे के दायकान से एक कागज नीचे गिरता है उस कागज को पढ़कर उस व्यापारी को बहुत दुख होता है कुट्टा कहता है हे प्रभू इसी लिए मनुष्य जाती से घृणा करता हूं मैं मनुष्य अपने स्वार्थ के ल लालची होता है। जो अपना बहुत सा सोना अपने राज्य के गरीबों को दान करता था। जो राजा से सोना पाने के लिए लाइन में लग जाएगा। क्योंकि किसान ने सोचा अगर वो सबसे पहले लाइन में आगे लगेगा तो राजा उसे सबसे ज्यादा सोना देंगे। फिर उसकी गरीबी मिट जाएगी। लेकिन जब राजा के महल के बाहर एक चौकीदार ने उस किसान को रात्री में महल के दर्वाजे के पास छुपा देखा तो चौकीदार ने सोचा कि ये कोई चोर है जो राजा के महल में रात को चोरी करने आया है। और ऐसा सोच कर उस चौकीदार ने उस किसान को पकड़ लिया और उसे महल के नीचे कैद खाने में बंद कर दिया। अगला दिन होता है पिछली रात का किस्सा सुनकर उस राजा ने जाकर कैद खाने में उस बंद किसान से बात की। राजा ने उस अंधेरे कैद खाने में प्रवेश किया और फिर उन्होंने उस किसान से पूछा, तुम मेरे महल में चोरी करने क्यों आये थे, जबकि तुम्हें अपने आपको भोजन और कपड़े दिलवाने के लिए सिर्फ मुझसे सोना मांगना था, क्या तुम्हें ये पत पारी जो बहुत दान पुन्य करता था, लेकिन फिर अकाल पड़ गया, चोरों ने मेरे मवेशियों को चुरा लिया, किसान आगे कहता है, महराज, मैं आपके महल में चोरी करने नहीं आया था, मैं रात में इसलिए आया था कि किसी तरह सुबह सबसे पहले मैं लाइन में ल देश दिया, फिर उसने उस किसान को दस सोने के सिक्के दिये, जिससे वो अपनी जिंदगी अच्छे से बिता सके, किसान ने राजा को धन्यवाद किया, और अपना सोना लेकर महल से निकल गया, लेकिन अगले दिन किसान अपने दस सोने के सिक्कों से संतुष्ट नहीं था और हर रात को महल के दर्वाजे के पास आकर वो सुबह होने का इंतजार करता था हर सुबह राजा आता था और उसे दस सोने के सिक्के प्रदान करता था इस प्रकार दस सोने के सिक्के वो कई दिनों तक प्राप्त करता रहा आखिरकार राजा ने किसान से एक दिन पूछ लिया जब मैं तुम्हें इतना सोना दे दिया तो तुम रोजाना मेरे महल में क्यों आ जाते हो क्योंकि मैं समझता हूँ मैं तुम्हें इतना सोना दे चुका हूँ कि अब तुम गरीब या भूखे नहीं हो किसान कहता है, जिन्हें तुम्हारी मदद की जरूरत होगी, फिर किसान ने राजा की बात मान ली, और राजा ने अपना धन, अपना आधा राज्य उसे दे दिया, धर्म राज कहते हैं, इस प्रकार कई साल गुजर गए, और वो किसान बहुत धनवान बन गया, उसने राजा के द्वारा प्राप्त धन से बहुत सारा धन एकत्रित कर लिया, और फिर उस राजा से भी ज्यादा, उस राज्य के गरीबों में धन बांटने लगा, मित्रों राजा किसान के बारे में ऐसा सुनकर बहुत खुश होता है, कि वो गरीबों की मदद करता है, उसे पता था कि दूसरों को देने में ही दुनिया का सबसे बढ़ा सुख है, और किसान ने भी यही सबक अच्छी तरह सीखा था, कि वो भी अपना धन अपनी खुशियां दूसरों के साथ बांटे, और फिर किसान और राजा दोनों ने मिलकर अपने राज्य से पूरी तरह से गरीबी का अंत कर दिया, प्रजा सुख पूर्वक जीने लगी, धर्म राज बोल, हे स्वान, दुनिया में अच्छे लोग भी रहते हैं, सब एक जैसे नहीं होते, तुमने बुरे लोगों को देखकर अच्छे लोगों को उन्हीं में क्यों शामिल कर दिया, जो जैसा कर्म करता है, उसे वैसा फल भी मिलता है, फिर कुत्ता कहता है, ठीक है भगवन, मैं तुम्हें एक और कहानी सुनाता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनों की दुनिया में लोग कितने गिरे हुए हैं, कितनी घटिया सोच वाले हैं, राजा बन कर भी लोग संतुष्ट नहीं हैं, किसी नगर का एक राजा एक दिन शिकार खेलने जंगल में जाता है, शाम को जब घर की तरफ लोट रहा था तो उसे बहुत तेज प्यास लग रही थी, पास में ही एक किसान अपने खेट पर काम कर रहा था, राजा ने किसान से कहा, मुझे पानी पिला दो, किसान के पास पानी तो नहीं था, पर उसके खेट में तरबूजों की फसल खड़ी थी, उसने एक बढ़े से तरबूज को काट कर राजा को दिया, उस तरबूज में इतना रस निकाला कि वो तरबूज के रस को पी कर राजा की प्यास बुझ गई, राजा ने कहा, राजा ने किसान से पूछा कि तुम राजा को कितना कर देते हो किसान ने उत्तर दिया कि एक टका वीघा ये सुनकर राजा सोचने लगा कि किसान की पैदावारी तो बहुत है और ये एक टका वीघा ही कर देता है इस पर करकी दर और बढ़ानी चाहिए राजा ने मंत्री से कहकर किसानों पर कर की दर बढ़ाने का हुकम कर दिया यह एक दिन राजा शिकार से फिर लोट रहा था और किसान के खेट के पास से गुजर रहा था राजा को प्यास लगी तो उसने उसी किसान से पानी मांगा तब किसान ने एक बढ़े से तर्बूज को काट कर राजा के सामने आगे रख दिया लेकिन दोस्तों हैरानी की बात ये थी कि उस दिन तर्बूज में इतना भी रस नहीं निकला कि राजा त्रिप्थ हो जाता राजा ने दूसरा तर्बूज कटवाया उसमें भी रस नहीं था इसी तरह चार-पांच तर्बूज कटवाने के बाद भी राजा की प्यास नहीं बुजी ये देखकर राजा बड़ा हैरान था कि उस दिन तो एक तर्बूज ने हमारी और हमारे घोड़े की प्यास बुजा दी थी और आज चार-पांच तर्बूजों को काटने से भी प्यास नहीं बुजी उसने इस बात का जिक्र मंत्री से किया मंत्री ने कहा महराज तर्बूजों का रस इसलिए सूख गया क्योंकि आपने तर्बूजों के रस को देखकर किसानों पर कर की दर बढ़ाई थी बुरी सोच सामने वाले को भी बुरा बनने के लिए विवश कर देती है यही प्रकृती का नियम है कुत्ता कहता है इसलिए प्रभू मैं मनुष्य नहीं बनना चाहता मुझे आप और कुछ बना दो दर्शन बंधूँं कुत्ते की बात सुनकर धर्मराज बहुत प्रसन्न होते है और उसे वर्दान देते हैं कि जाओ हम तुम्हें दिव्य रूप दे रहे हैं देवता बन करके तुम स्वर्ग के सारे सुख हैशो आनंद लो इस प्रकार से देवता बन करके वो कुत्ता स्वर्ग में चला जाता है दोस्तों कहानी कैसी लगी कमेंट में अपनी राय देना मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक और चर्चा के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जै श्री कृष्ण